नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with ranu sir में। आज के इस अंग्रेजी के सीरीज में हम modal verbs की आज प्रयोग पढ़ेंगे, जो है can, could, may, might, will, would, जो भी हैं सारे प्रयोग आज हम पढ़ेंगे। तो आज देखेंगे इन सब के बारे में और उम्मीद है कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा और एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही यूजफुल साबित होगा। तो आज के इस वीडियो में हम बेसिक से लेकर एडवांस तक मॉडल्स के बारे में जानेंगे और हर तरीके से समझेंगे, किसी भी प्रकार की आपके हैं मन में कोई डाउट नहीं रहेगा, बिल्कुल बारीकी से समझेंगे, ठीक है। और ज़्यादा समय न लेते हुए, मैंने उसको ज़्यादा समय कंज्यूमिंग ना करने के लिए मैंने पहले ही से हर चीज़ लिख रखी है, वाक्य और डेफिनेशन हर चीज़ को जैसे मैंने लिख रखा है, जो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो पहले सबसे पहले हम जानते हैं कि मॉडल्स क्या होते हैं। पहले हम जानते हैं मॉडल्स। मॉडल्स का मतलब होता है मॉडल्स। मॉडल्स जैसे मॉडल शब्द से ही पता चलता है, जैसे मूड और अल्स, मतलब मूड का मतलब होता है कि तुम्हारा क्या मन है, क्या दिल की बात क्या है, ठीक है। तो उन मॉडल्स के अनुसार ये बना है। तो उसमें हम उसमें क्या करते हैं, जैसे गुणों में यानी उनके गुण, आज्ञा, संभावना, आवश्यकता आदि को हम व्यक्त करने के लिए वाक्य में बताते हैं। तो अभी कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, हम एक एक करके विथ एग्जाम्पल के समझेंगे और बताएंगे। अभी सिर्फ थोड़े हम इसके बारे में बेसिक जान लेते हैं, फिर एक एक करके सबका यूज, जितने भी modal auxiliary हैं उनका एक एक करके हम यूज और फिर उसके दो दो तीन तीन चार चार सेंटेंस भी देखेंगे, जिससे आपको कोई कन्फ्यूजन रही रहेगी और आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ आएगा। और मैं चाहता हूँ कि मैं जिस तरीके से आपको पढ़ाना चाहता हूँ उसी तरीके से आप पढ़ना, आप पढ़ने की कोशिश करना, जो आपको एक ही वीडियो में बिल्कुल आप बेसिक से लेकर एडवांस तक सीख सकें और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो। तो यही हमारी उम्मीद है। और अगर आपको कोई अगर प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिए, तो हम उसको आपको रिप्लाई देंगे या जो भी प्रॉब्लम होगी वो हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो हम देखते हैं मॉडल्स क्या होते हैं। मॉडल्स भी एक क्या होते हैं, सहायक क्रिया होती है। जो modal auxiliary होती हैं वो भी एक सहायक क्रिया होती है, या जिनको क्या है वाक्य के फॉर्मेशन या बनावट बनाने में मदद करते हैं। इन्हें वाक्य को modal auxiliary verb या केवल modal verb के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। अब इसे साधारण वर्ब के रूप से बिल्कुल अलग है, क्योंकि ये वाक्य के एक अलग भाव से प्रदान करते हैं, जबकि ये क्या है और जो सहायक क्रिया और जो हेल्पिंग वर्ब है उनसे थोड़ा हटके है, क्योंकि ये अपना अलग भाव प्रकट करते हैं, ठीक है।
तो अब हम देखते हैं, पहले कुछ उदाहरण देखते हैं। क्या है, मैं जा नहीं पाया, भगवान करे आप सफल हो जाएं। तो इसमें क्या, आप सफल हो जाएं, इसमें एक संभा इच्छा है, इच्छा, ठीक है। तो तुझे मुझे याद दिलाना चाहिए था, तो इसमें क्या है, एक इच्छा है, ठीक है। तो ऐसे वाक्यों में हम क्या इन मॉडल ऑक्सिलरीज का यूज करते हैं। अब देखेंगे बारीकी से, और आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको हम जितनी ये जो भी तेरह प्रकार की दी गई हैं हेल्पिंग वर्ब, जो मॉडल्स वर्ब हैं, इनको हम बड़ी एक एक करके बारीकी से विद पहचान विद सेंटेंस के साथ समझेंगे, जो आपको आगे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। पहले जान लेते हैं कि मॉडल्स वर्ब कितने प्रकार की होती हैं। तो वो होती हैं तेरह प्रकार की, can, could, may, might, shall have, वो shall, should, will, would, ought to, use to, need है, वो मस्ट और डेयर, ठीक है। अब इनके ही साथ में जैसे can, could have, may have, might have, should have, तो ऐसे प्रयोग को भी हम साथ में ही पढ़ेंगे, जो जोड़कर जो बनते हैं और नई मॉडल्स वर्ब बन के एक रूप लेते हैं उनको। Modals verb are two types, एक प्राइमरी जो वर्ब है, वर्ब मॉडल्स वर्ब नहीं, सिर्फ वर्ब आर टू टाइप्स, एक प्राइमरी एक्सिलरीज वर्ब और एक मॉडल एक्सिलरीज वर्ब, ठीक है। प्राइमरी एक्सिलरीज वर्ब जो हम ज़्यादातर पढ़ते हैं, जैसे do, does, is, am, are, has, have, did और विल, ठीक है। और modal auxiliaries can, could, may, might, shall, should और बी, वुड आदि यूज करते हैं, ठीक है। जो एक अगर Hindi to Hindi to English translation में या कोई भी किसी एग्ज़ाम में ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो अगर देखा जाए एक एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो एक अगर कोई स्टोरी में स्टोरी को ट्रांसलेशन करते हैं, हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन करते हैं, तो उसमें देखते हैं कि उसमें कम से कम साठ परसेंट वाक्य जो है वो इन्हीं से आते हैं, मॉडल वर्ब और प्राइमरी वर्ब से, और बाद बाकी जो भी हैं वो आते हैं ट्रांसलेशन से, ठीक है। तो इन्हें बड़े ध्यान से देखना चाहिए, क्योंकि इन्हीं में सारी जो जितनी भी ट्रांसलेशन है और जितने भी जो अंग्रेजी का सार है वो इन्हीं वर्ब में है, इन्हीं वर्ब से रिलेटेड है, इसके सिवा और कोई नहीं है। हाँ, आगे और भी देखेंगे, जो हमने ट्रांसलेशन का एक पूरा वीडियो बनाया है उसको भी ध्यान में रखकर देखेंगे, और उसको भी अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख लीजिए, ठीक है। तो अब हम देख देखते हैं पहले नंबर मॉडल्स वर्ब के कुछ नियम देखते हैं कुछ, फिर अभी तो बेसिक देखते हैं, इसके बाद धीरे धीरे चल के हम जैसे आगे बढ़ेंगे तो आपको विद यूज के साथ, विद हेल्पिंग वर्ब के साथ हम एक एक दो दो उदाहरण दे करके आपको समझाएंगे, ठीक है। पहले क्या है, मॉडल वर्ब जो है सभी हेल्पिंग वर्ब का रूप ले लेती हैं, केवल नीड और डेरे को छोड़कर। अब नीड और डेरे को क्यों छोड़ते हैं वो हम आपको आगे बताएंगे, क्योंकि नीड में अगर नेगेटिव में बदलते समय तो नीड के साथ में हम डू नॉट लगाते हैं और डेरे के साथ में डू नॉट लगाते हैं, ठीक है। नीड का मतलब होता है, नीड का हिंदी में मतलब होता है ज़रूरत और डेरे का हिंदी मतलब होता है साहस, ठीक है, या हिम्मत। नीड का मतलब ज़रूरत या आवश्यकता, ठीक है। तो ऐसे हेल्पिंग रूप, हेल्पिंग वर्ब के रूप में हम इन्हें यूज कर सकते हैं। अब हेल्पिंग वर्ब के रूप में अगर यूज कर सकते हैं तो उनके हेल्पिंग वर्ब के बाद निगेटिव बनाते समय तो हम या इसमें क्या करते हैं, निगेटिव या इंट्रोगेटिव में हेल्पिंग वर्ब के बाद ही नॉट लगा देते हैं। लेकिन जो मॉडल्स वर्ब जो नीड और डेरे हैं इनमें निगेटिव और इंट्रोगेटिव बनाते समय इसमें डू जोड़ते हैं अलग से, ठीक है। अब प्राइमरी एक्सिलरी देखते हैं, जो एस या एस या वर्ब की सेकंड फॉर्म या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की थर्ड फॉर्म या वर्ब की आईएनजी फॉर्म के साथ में नंबर या पर्सन के साथ बदलते हैं, मतलब एक वचन या बहुवचन, बहुवचन के साथ बदलते हैं। लेकिन मॉडल वर्ब में ऐसा कुछ नहीं है, वो सभी पर्सन और सभी नंबर के साथ में समान होते हैं, ठीक है। अब कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। आई कैन डू दिस, मैं यह कर सकता हूँ। तो इसमें क्या है, इसमें एक क्षमता एबिलिटी दिखा रहा है, कैपेसिटी दिखा रहा है। यू मे कम here, तुम यहाँ आ सकते हो, तो ये आज्ञा दे रहा है। You do not, you can do this work, तुम यह काम कर सकते हो, इसमें भी एबिलिटी है। ही मे कम, वह आ सकती है, ठीक है। They can do this work, वे कर सकते हैं। दे मे कम, तो क्या वे आ सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे वाक्यों में क्या एबिलिटी में एबिलिटी योग्यता वगैरह दिखाते हैं, जिसमें योग्यता हो, गुण हो, इच्छा हो, ऐसे वाक्यों में हम मॉडल ऑक्सिलरीज का यूज करते हैं। अब फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन और सेकंड पर्सन प्रोनाउन और थर्ड पर्सन प्रोनाउन, इन सभी प्रोनाउन के साथ में क्या है, मॉडल ऑक्सिलरी समान होते हैं, बस मे का उपयोग थोड़ा डिफरेंट होता है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं आगे चल के, तो अब देखते हैं हेल्पिंग वर्ब के बाद मेन वर्ब में किस प्रकार से परिवर्तन होता है। जैसे अगर आई के साथ एम लगाने पर जो हेल्पिंग वर्ब होती है वो उसमें आई एन जी लगाते हैं। अगर दे के साथ हैव लगाने पर जो भी हेल्पिंग वर्ब होती है उसे हम क्या थर्ड फॉर्म यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। अगर इज के साथ भी हम आई एन जी लगाते हैं ज़्यादातर, और यू हैव ईटन, तो हेल्पिंग वर्ब के साथ जो प्राइमरी एक्सिलरीज जो जुड़ती हैं उनके साथ उनके एक्सिलरीज के अनुसार भी हम वर्ब का यूज करते हैं। अगर वर्ब है तो हैज हैव के साथ हमेशा थर्ड फॉर्म लगेगी, अगर वर्ब नहीं है तो उसमें वर्ब को, को कोई लगाने की ज़रूरत नहीं है जब उसमें है ही नहीं है, ठीक है। जैसे आई, आई के साथ आई गो लगा सकते हैं, लेकिन अगर उसमें हेल्पिंग वर्ब I am लगा दे तो उसमें I am going करना पड़ेगा, ठीक है।
लेकिन अगर कोई मॉडल्स वो होते हैं जो उनमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, जैसे we should help the poor, हमें गरीबों की सहायता करनी चाहिए। They must go there, तुम्हें वहाँ जाना चाहिए। लेकिन अगर इसके साथ, अगर इसके साथ कोई परफेक्ट की सहायक्रिया जुड़ती है, परफेक्ट जैसे हैज हैव जुड़ता है तो दे मस्ट हैव, तो इसमें क्या अगर हैव जुड़ जाता तो क्या होता, इसके साथ हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते, ठीक है, वर्ब की तीसरी अवस्था लगाते किसके साथ, तो हम इसमें करते यू वो they must have gone there, ठीक है। तो यही आगे हम देखेंगे, जैसे ये है कि अगर परफेक्ट टेंस की कोई फॉर्मेशन आती है, मॉडल्स वर्ब के साथ आती है, तो मुख्य क्रिया का रूप हम तीसरी अवस्था में बदल देते हैं। जैसे तुमने महात्मा गांधी का नाम अवश्य सुना होगा, ठीक है, तुमने महात्मा गांधी का नाम अवश्य सुना होगा, तो you must have heard the name of Mahatma Gandhi. उन लोगों को गरीब, गरीबों की मदद करनी चाहिए थी, तो कहा शुड हैव, शुड हैव के साथ अगर लग गया तो हैव आ गया तो हेल्पिंग वर्ब में हम थर्ड फॉर्म लगाएंगे। अब यदि वर्ब मॉडल्स वर्ब के साथ अगर बी लगता है तो बी के साथ में हम क्या करते हैं, वर्ब की चौथी व्यवस्था लगाते हैं, यानी फर्स्ट फॉर्म में I N G जोड़ देते हैं, ठीक है। जैसे वह जा रही होगी तो क्या है, शी मस्ट बी गोइंग, अगर बी लग गया तो बी के साथ हम I N G अवश्य लगाएंगे हेल्पिंग वर्ब में। अब क्या है, वे लोग खा रहे होंगे तो वे दे माइट बी ईटिंग, अगर बी बी जुड़ता है तो क्या है, वे खा रहे होंगे, तो इसमें हम I N G लगाएंगे। वर्षा नहीं हो रही होगी तो क्या है, it may not be raining, ठीक है। बिल्कुल ध्यान से समझेंगे, कोई कंफ्यूजन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर एक बार फिर रिपीट करते हैं, अगर मॉडल्स वर्ब में कोई वर्ब नहीं है, जो मॉडल्स वर्ब है अगर कोई एक्स्ट्रा नहीं जुड़ा, जैसे अगर हेल्पिंग वर्ब के साथ में अगर कोई परफेक्ट टेंस की हेल्पिंग वर्ब जुड़ती है, जैसे मॉडल्स वर्ब के साथ में अगर कोई हैज या हैव आता है तो उसमें वर्ब की हम तीसरी अवस्था उसके साथ जोड़ देंगे। अगर यदि उसमें बी आता है, अगर मॉडल्स वर्ब के बाद में बी आता है तो बी में उसमें हम उसके जो हेल्पिंग वर्ब होगी उसमें चौथी अवस्था बोले तो उसकी फर्स्ट फॉर्म में I N G जोड़कर बनाएंगे, ठीक है। यही हमने इसमें पढ़ा है। अब हम देखते हैं आगे, इसके कुछ एग्जाम्पल भी हैं, जैसे वह जा रही होगी तो शी मस्ट बी गोइंग, जैसा हमने अभी बताया था, ठीक है। तो ये इसके एग्जाम्पल है। अब देखते हैं यूज ऑफ मॉडल एक्सिलरीज, ठीक है। मॉडल एक्सिलरी के यूज देखते हैं। तो मॉडल एक्सिलरी का उपयोग भिन्न भिन्न अर्थों में होता है। उदाहरण के तौर पर जो हम आगे सीखेंगे, जैसे अनुमति है, क्षमता है, कैपेसिटी है, दायित्व है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, संभावना है, ठीक है, और अनिवार्यता है, अनिश्चितता है। तो ऐसे वाक्यों में हम अलग-अलग तरीक़ा से अलग-अलग रूप में उपयोग करते हैं। सभी मॉडल्स वर्ब जो हैं के साथ प्रयोग जो प्रथम रूप किया जाता है, जो क्रिया का पहला रूप, अगर उसमें हैव या बी जुड़ने पर, अगर हैव जुड़ गया तो तीसरा रूप और बी जुड़ने पर तो पहला रूप हम यूज करते हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं जो नीड और डेरे को हमने बताया था अभी कि उसे हम हेल्पिंग वर्ब के रूप में क्यों नहीं यूज करते, उसका देखते हैं। कैन है तो कैन के साथ हमने नॉट का यूज किया क्योंकि कैन एक हेल्पिंग वर्ब है। Could, could के साथ नॉट का यूज किया क्योंकि could helping verb है। इसी के साथ might, should, that, should have, should have और हैव और शुड के बीच में नॉट लगाते हैं। मस्ट है तो मस्ट के बाद नॉट, अगर ऑट टू है तो ऑट के बाद नॉट लगाते हैं और उसके बाद टू लगाते हैं। अब देखते हैं आगे, अगर ऑट टू हैव है तो ऑट टू हैव के साथ ऑट के बाद नॉट लगाते हैं, टू हैव लास्ट में लगाते हैं। हैज टू हैव टू है तो उसके बाद भी हैज हैव के बाद नॉट लगाते हैं, उसके बाद टू लगाते हैं। हैड टू है तो हैड के बाद नॉट, उसके बाद टू। अब वुड लाइक टू तो वुड के बाद नॉट और लाइक टू लगाते हैं। यूज़ के बाद यू, अब यहीं पर यूज टू है तो यूज टू में कहा है डिड नॉट यूज टू, ठीक है, क्योंकि ऐसे हम हेल्पिंग वर्ब में रूप में परिवर्तन नहीं कर सकते। अगर इसमें नीड और नीड या नीडेड है तो नीड की जो हिंदी मतलब होता है उसका कि ज़रूरत या आवश्यकता होती है, तो इसमें हम डू नॉट या डज नॉट या डिड नॉट लगाकर इसको हम निगेटिव में परिवर्तन करते हैं। इसके लिए इससे पता चलता है कि यह एक हेल्पिंग वर्ब नहीं है। अगर ये हेल्पिंग वर्ब होती तो उसमें डायरेक्ट ही उसके बाद हम नॉट लगाते, यानी नीड के बाद नॉट लगाते, लेकिन ये हेल्पिंग वर्ब नहीं है, ठीक है, यानी सहायक क्रिया नहीं है। अब ऐसे ही डेरे, डेरे का हिंदी मतलब होता है हिम्मत या साहस करना, ठीक है, तो इसके बाद भी हम क्या करते हैं, डोंट डेरे या डज नॉट डेरे लगाते हैं, तो इससे पता चलता है यह भी एक हेल्पिंग वर्ब नहीं है। अब हम देखते हैं एक एक करके सभी का प्रयोग पढ़ेंगे, जो भी हैं, जितनी तेरह मॉडल्स हैं उनके साथ में जो भी वर्ब की यूज होती है, जो भी वर्ब की अवस्था यूज होती है उसके भी साथ हम बड़े कायदे से कंसेप्ट के साथ हम करेंगे, तो स्टडी करेंगे। तो इसमें देखते हैं मॉडल्स वर्ब जो कैन है, कैन का उपयोग कहाँ है, सकता या शक्ति या शक्ति वाले वाक्यों में होता है। जो सामान्यतः कैन का प्रयोग किसी वाक्य में योग्यता या अथवा क्षमता व्यक्त करने के लिए या अनुमति लेने के लिए या देने के लिए किए सकते हैं, व्यक्त करते हैं। जैसे क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, तो इसमें अनुमति मांग रहा है। हाँ तुम अंदर आ सकते हो, इसमें आज्ञा दे रहा है। अब मैं यह काम कर सकता हूँ, इसमें क्षमता दिखा रहा है, तो ऐसे वाक्यों में हम कैन का प्रयोग करते हैं, ठीक है। कैन का उपयोग कई अर्थों में, जैसे क्षमता, योग्यता, औपचारिक, अनौपचारिक या संभावना या भूतकाल वाले आदि जो है कार्यों का अनुमान हेतु लगाते हैं, ठीक है। अब क्या है, इसका पर्सन जो है मॉडल्स होने के कारण इसका रूप सदैव समान रहता है। सब्जेक्ट में कोई इसका प्रयोग नहीं है कि एक वचन के साथ साथ कैन ना लगाएं या बहुवचन के साथ साथ के साथ क्या लगाएं, ठीक है। दोनों ही के साथ हम कैन could का प्रयोग करते हैं, वो कैन का प्रयोग करते हैं, कुड का नहीं, कुड का आगे देखेंगे, ठीक है।
अब देखते हैं, Rakesh can carry these tomato till the rickshaw. नहीं, राकेश ये टमाटर को रिक्शा तक ले जा सकता है, तो उसमें क्षमता दिखाई गई है। He can solve this problem, वह इस समस्या को हल कर सकता है, तो he can solve any question paper of this exam, वह मैं इस एग्ज़ाम का क्या किसी भी पेपर को हल कर सकता हूँ, ठीक है। I can speak fluent Bhojpuri but I can't speak fluent अंग्रेजी या इंग्लिश येट। मैं मतलब हिंदी धारा प्रवाह बोल सकता हूँ लेकिन अंग्रेजी नहीं बोल सकता हूँ, तो इसमें एक कैपेसिटी दिखाई है। Can he cook the cook food, क्या वह खाना बना सकता है, तो इसमें भी क्या है कैपेसिटी दिखाई गई है, ठीक है। अब आ जाए कुड, जैसे उसमें सकता है, सकती है, सकते हैं आदि लगाते थे, इसमें उसी को पास्ट में बदल देते हैं, जैसे सका, सकी, सके, जो पास्ट इंडेफिनिट की साइकिल या वो टेंस की पहचान भी है, आ ए ई की आदि की मात्राएं आती है, तो इसमें भी अगर सकना के साथ में आ ए ई की मात्राएं आती हैं तो उसमें हम कुड का प्रयोग करते हैं, और सकता था, सकते थे आदि ऐसे शब्द आते हैं, ठीक है। तो इसमें अभी कोई वो नहीं है, सेम कंडीशन वही है, क्षमता, भविष्य की आज्ञा, अनुमति या जिसके लिए भी उपयोग होता है, तो कैन का जस्ट पास्ट कुड होता है, तो उसको हम प्रयोग करते हैं। अब देख लेते हैं कुछ उदाहरण, जैसे मैं वहाँ नहीं जा सका, इसमें सका है तो क्या है, कुड का प्रयोग करेगा, I could not go there. Akash आकाश उस घर में हो सकता था, तो इसमें सीधे सीधे सकता था है, तो could be in that house. You could give me some money to eat, आज वो आप मुझे कुछ खाने के लिए पैसे दे सकते थे, ठीक है। तो he could win the match today, वह आज मैच जीत सकता था। वे लोग तुम्हें पीट सकते थे, तो क्या they could beat you. Ramesh है could help her, Ramesh उसकी मदद कर सकता था, ठीक है। तो ऐसे वाक्यों में अब मे का प्रयोग, मे का प्रयोग भी सकता शक्ति के लिए ही किया जाता है, लेकिन उसमें संभावना या पूर्वानुमान दिया जाता है, तो उसमें हम संभवता जैसे शब्द को अगर हम संभावना व्यक्त करते हैं तो उसमें हम मे का प्रयोग करते हैं, ठीक है। कैन और मे दोनों ही की एक साथ है, लेकिन मे का जो है डिफरेंस है वो थोड़ा संभावना प्रकट करने वाले वाक्यों में ऐसे प्रयोग किया जाते हैं, जैसे शायद आज पानी बरसे, तो इसमें संभावना है, हम मे का प्रयोग करते हैं। हो सके आज पानी बरसे, तो उसमें हम मे का प्रयोग करते हैं। जो भी है, तो आज्ञा, औपचारिक इच्छा, भूतकालीन अनिवार्य, परामर्श आदि भावनाओं को व्यक्त करने के लिए भी मे का, मे का प्रयोग कर सकते हैं या करते हैं।
जैसे वह सही हो सकता है, ही मे बी राइट, ठीक है। He may go home to meet his father, वह अपने पिता से मिलने घर जा सकता है। तो क्या may I use your notebook, क्या मैं तुम्हारी कॉपी ले सकता हूँ। ही मे फूल, वो फूल सून, तो क्या वह, वह जल्दी मूर्ख हो जाए। May I come in sir, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, ठीक है। मे यू हेल्प मी, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो, ठीक है। अब इसके साथ माइट, अब माइट जस्ट उसका पास्ट, जो मे का पास्ट माइट होता है, सेम कंडीशन वही होती है। जैसे सकता, शक्ति, सकते, जो सकता है, शक्ति, सकते हैं, इसमें क्या आ की मात्रा आ रही है और आ की। अगर सकता है आ जाए, शक्ति है आ जाए, तो वो उसमें मे का प्रयोग करें। अगर उसको हम है हटा दें, सकता ही रखें या चाहिए शब्द लगा दें, तो उसमें क्या है, हम माइट का प्रयोग करते हैं। का इसमें क्या माइट का प्रयोग सामान्यतः कम या, या ना के बराबर संभावना व्यक्त करने में किया जाता है। अनुमति लेने के लिए भी माइट का प्रयोग किया जाता है। अधिक विनम्रता वाले भाव में भी माइट का प्रयोग किया जाता है। क्षीण संभावना जो वास्तविक संभावना, आज्ञा के लिए, अनुमान के लिए और प्रार्थना के लिए, परामर्श के लिए मॉडल्स का प्रयोग किया जाता है जो माइट है। तो क्या माइट अतीत और भविष्य की दोनों स्थितियों में संदर्भ को व्यक्त करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब इसके हम उदाहरण देखते हैं। उदाहरण देखें, might I take this book, क्या मैं यह किताब ले लूँ या ले सकता हूँ, ठीक है, या ले सकता, ये थोड़ी डिफरेंस है, या ले सकता हूँ नहीं है। अब क्या आज बारिश हो होने की संभावना है, तो क्या है, राजेश माइट गो देयर, अरे हाँ ऊपर वाला है, इट माइट रेन टुडे, ठीक है। अब नीचे वाला है, Rajesh might go there, Rajesh घर जा सकता है या जाने की संभावना है। क्या तुम अपने पिता के लिए यह पोस्ट कर दोगे, तो क्या you might do this her work and, और फिर क्या है, यह तुम उसके लिए कर सकते हो, तो क्या माइट आई प्ले, तो गलत हो रहा है ना, एक मिनट, हाँ you might do this for her, क्या यह तुम उसके लिए कर सकते हो। Might I play in this field, क्या मैं इस फील्ड में खेल सकूँ या खेलूँ, ठीक है। तो अब देखते हैं गागे, तो गा गे गी आदि शब्द आते हैं, जैसे सेल है, सेल के साथ यूज करते हैं जो फ्यूचर टेंस में है। अब फ्यूचर टेंस में जो अगर फ्यूचर टेंस में आते हैं तो उसमें सिर्फ विल का प्रयोग होता है और मॉडल्स वर्ब के साथ में क्या है, अब सेल का प्रयोग होने लगा है। तो इसमें प्रबल इच्छा या शक्ति भाव के साथ में जो हम सेल का प्रयोग करते हैं, जैसे शब्द में इसका प्रयोग वाक्य के विशेष बल प्रभाव पड़ता है, यूँ कहें तो प्रयोग करने में सब्जेक्ट पर जोर डालते हैं, उसमें क्या सेल का प्रयोग करते हैं।
जैसे मैं सतर्क रहा करूँगा, आई शैल बी अलर्ट। क्या मैं सफल रहूँगा, शैल आई बी सक्सेसफुल। फिर क्या है, अब हम लोग भयभीत नहीं रहा करे रहा करेंगे या करेंगे, we shall not be afraid. मैं एक कार खरीदेगा या मैं एक कार खरीदूंगा, तो क्या I shall buy a car. ठीक है, तो ऐसे वाक्यन में सफलता यानी अवश्यता वाले वाक्यों में हम इसका प्रयोग करते हैं। अब देखते हैं शुड। शुड के लिए क्या होता है, चाहिए आदि शब्द का प्रयोग करते हैं, जैसे कि जिसमें किसी परामर्श या व्यक्त करते हैं। ठीक है, शुड का प्रयोग, अब शुड के साथ ऑट टू में जो है ऑट टू और शुड और एक वो होती है, ध्यान नहीं आ रहा तो अब अभी बताएंगे। शुड और आ और माइट टू और मस्ट, हाँ मस्ट और ओट टू और जो है शुड। अब शुड का प्रयोग करते हैं सरल जो साधारणता वाक्य होते हैं, जैसे तुम्हें यह करना चाहिए, तुम्हें पढ़ना चाहिए, तुम्हें लिखना चाहिए, ऐसी चीज़ों में हम शुड का प्रयोग करते हैं। लेकिन अगर उसमें कुछ ऐसी शब्द कही जाए जो उसमें नैतिकता वाली भाव आए, जो नैतिकता यानी सभ्यता वाला भाव आए, तो उसके साथ हम ऑट टू का प्रयोग करते हैं। जैसे अपने माता पिता की आज्ञा का पालन करना चाहिए, तो ऐसे वाक्यों में हम ऑट टू का प्रयोग करते हैं। ठीक है, आगे हम देखेंगे। तो इसमें क्या बाध्यता या तर्क संगत या परामर्श, बहुत कम संभावना या इच्छा प्रकट करने या आशा या उद्देश्य प्रकट करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। जो अपना उद्देश्य क्या है या कम इच्छा प्रकट करने में या इसकी इच्छा प्रकट करने में, तो उसे हम चाहिए का प्रयोग करते हैं। जैसे यू शुड हेल्प हिम, तुम्हें उसकी मदद करनी चाहिए। दे शुड प्ले क्रिकेट, उन लोगों को क्रिकेट खेलना चाहिए। I should I should leave now, अब मुझे जाना चाहिए। Mohan should help the farmers, Mohan को किसानों की मदद करनी चाहिए। Ravi should not call his father, Ravi को अपने पिता को नहीं बुलाना चाहिए। ये थे चाहिए वाले शुड का प्रयोग। अब आते हैं विल। विल माने होता है बिलिंग या विल माने इच्छा, तो ये वो वाला विल नहीं है जो प्रेजेंट फ्यूचर टेंस का है, लेकिन विल विल माने होता है जैसे एज you wish, wish wish को इच्छा प्रकट करने के लिए किया जाता है। विल का प्रयोग आ, कोई अर्थ में सामान्यतः इसका प्रयोग जो अर्थ में किया जाता है, सामान्यतः इसका प्रयोग फ्यूचर टेंस में गागेगी आदि के साथ रूप दिया गया है, लेकिन मॉडल्स वर्ब में इसका इच्छा, वादा, इरादा, दृढ़ यानी हट को भाव को प्रकट करने के लिए किया जाता है। तो इसका हम फ्यूचर टेंस के रूप में नहीं, अगर हम मॉडल्स वर्ब के रूप में देख रहे हैं तो इसको हम मॉडल्स मॉडल वर्ब्स के साथ देखेंगे जो इच्छा प्रकट करने वाले वाक्यों में होंगे। ठीक है, अब भविष्यवाणी, आमंत्रण, निमंत्रण, सहमति, नियोजन, विनम्र निर्देश या संदेश आदि के देने के लिए विल का प्रयोग करते हैं।
अब जैसे उदाहरण है, वह डॉक्टर बनेगा, ठीक है, तो he will be a doctor. उसके पास एक, उसके पास एक होगी तो ए, उसके पास एक कार होगी तो he will have a car. मैं तुम्हारा, मैं तुम्हारा मदद करूँगा, या जिसमें वादा दिखाया गया, मैं वादा है, तो I will help you. मैं एक घर में, मैं एक घर खरीदूँगा, इसमें क्या इच्छा, I will buy a house. वह तुम्हारा मदद या वह तुम्हारी मदद नहीं कर पाएगा, तो क्या he will not be able to help you, ठीक है। तो अब आए वुड, ठीक है। वुड क्या है, चाहेंगे, चाहूँगा या करता था आदि के साथ जो बिल, बिल का पास्ट होता है वुड, ठीक है। तो वुड, वुड का प्रयोग क्या करते हैं, उपयोगिता विनम्र या अनुरोध, ठीक है, या भूतकालिक आदतों या प्रार्थना या दृढ़ निश्चय या अनिश्चित आदि जैसे प्रश्नों का प्रयोग करने के लिए किया जाता है। जैसे मान्यताओं के अनुसार वुड का प्रयोग व्यक्ति इच्छा, संभावना, पुरानी आदतों या विनम्र भाव को व्यक्त करने के लिए विशेष रूप से किया जाता है। जैसे अगर कोई रिश्तेदार आता है तो आप उससे पूछते हैं would you have take tea and coffee, ठीक है। तो ये अभिवादन वाले वाक्य में जैसे आप क्या लेना चाहेंगे, ठीक है, आप कहाँ सोना चाहेंगे, ठीक है। तो ऐसे चाहेंगे शब्द के साथ हम क्या करते हैं, वुड का प्रयोग करते हैं, तो जिसमें हम इच्छा उसकी पूछते हैं या उसकी इच्छा लेते हैं, ठीक है। तो जैसे राम तुमसे मिलना चाहेगा तो Ram would like to meet you, ठीक है। मैं रोज़ मंदिर जाता था, मैं रोज़ मंदिर जाता था, तो I would go to temple every day. मुझे लगा था वह मुझे मारेगा, तो I thought, मुझे लगा, ही वुड बीट मी। तो क्या आप मेरी सहायता करेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या अच्छा है, तो वुड you help me, तो क्या आप मेरी मदद करेंगे, ठीक है, क्या आप मेरी मदद करेंगे। तो ऐसे वाक्यों में क्या करते हैं, वुड का प्रयोग करते हैं। अब आया ऑट टू। अब ऑट टू क्या है, जैसे चाहिए, चाहिए था, जो अभी हमने बताया था, चाहिए और चाहिए था, ठीक है। ऑट टू वाले वाक्यों में क्या है, दिनचर्या, मौलिक कर्तव्य या राष्ट्र के प्रति प्रेम बताया जाए, भावों को व्यक्त करने के लिए हम चाहिए का प्रयोग करते हैं। जैसे हमें अपने देश की सेवा करनी चाहिए, तो क्या नैतिकता है इसमें, we ought to serve our country. हम लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए, we ought to not to do so. मुझे जाना चाहिए था, I ought to have gone. तुम्हें इस समय जाना चाहिए, you ought to go this, ठीक है। तो ऐसे वाक्यों में हम क्या करते हैं, चाहिए का प्रयोग यानी ऑट टू का प्रयोग करते हैं।
अब देखते हैं यूज टू का। यूज टू के, के साथ में हम क्या करते हैं, आया करता था, जाया करता था। मैं जैसे मैं पहले पढ़ाया करता था, मैं अंग्रेजी पढ़ाया करता था, तो या मैं गांव जाया करता था, ऐसे वाक्यों में क्या करते हैं हम, जो भूतकाल में जो पहले हम काम करते थे वो अब नहीं करते हैं, पहले किया करते थे, ठीक है। ऐसे वाक्यों को संबोधित करने के लिए किया जाता है जिनका संबंध भूतकाल से, यानी भूतकाल में हम यूँ कहें कि वह नैतिक कर्तव्य, परामर्श या भूतकाल के अनुमान का प्रयोग करते हैं। जैसे मैं पहले जाया करता था, मैं पहले पढ़ाया करता था, ऐसे वाक्यों में हम यूज टू का प्रयोग करते हैं। जैसे सीता यहाँ आया करती थी तो Sita use to come here. वह पूरी रात सोया करता था, he use to sleep the whole night night, ठीक है। राकेश मुझे पीटा करता था, ये पिता गलत लग गया, पीटा था। Mukesh use to beat me. वह मेरे यहाँ आया करती तो she use to come here me. तो वह ऑफिस नहीं जाता तो कही he does not use go to the office, ठीक है। अब नीड, नीड का जो शब्द है, उच्चारण है, उसको आवश्यकता या ज़रूरत या इसमें चाहिए था, जो ज़रूरत था या ज़रूरत है आदि जैसे वाक्यों में हम प्रयोग करते हैं। जैसे नीड का प्रयोग अर्थों में किया जाता है, जैसे आवश्यकता दिखाने के लिए, जिसमें भाव, इसका भाव का परिस्थितियों के ऊपर निर्भर करता है, लेकिन मुख्यतः यह वर्तमान और भूतकाल में अभिव्यक्त करने के लिए होता है, ठीक है। अब इसके हम उदाहरण देखते हैं। जैसे मुझे उसकी ज़रूरत है तो I need हर, ठीक है। तुम्हें कुछ और चाहिए तो you need some more, ठीक है। तो इसमें क्या है, ज़रूरत की बात है। आकाश को अब जाना चाहिए था तो आकाश नीडेड टू गो। मुझे किताब की ज़रूरत है, I need a book. हमें खाना चाहिए था, खाना खाना चाहिए था या खाना चाहिए था, वी नीडेड टू ईट। हमें भविष्य के लिए निवेश करने की ज़रूरत है तो we need to invest the future, ठीक है। तो ये हुआ नीड का प्रयोग। अब आते हैं मस्ट। मस्ट के प्रयोग में भी हम चाहिए लगाते हैं। या देखें चाहिए या ज़रूर चाहिए, ज़रूर चाहिए था, मतलब मस्ट में क्या है, we must go to, we must do this, मुझे ये करना चाहिए, मतलब एक आवश्यकता या अनिवार्यता को प्रकट करता है, वहाँ पर हम चाहिए का मस्ट का प्रयोग करते हैं, चाहिए जैसे वाक्य में। एक, एक ऐसा शब्द है जिसके माध्यम में ज़रूरत या व्यक्त को किया व्यक्त कराया जाता है, जिससे पता चलता है कि दृढ़ संकल्प या बाध्यता का बोध होता है, नियत होता है। किसी वाक्य का दबाव डाला जा सकता है, उसे हम अवश्य या ज़रूर करते हैं। जैसे ऐसा ज़रूर करना चाहिए, ऐसा हमें बहुत पहले करना चाहिए, तो ऐसे वाक्यों में हम मस्ट का प्रयोग करते हैं। जैसे आपको इसे अब पूरा करना चाहिए तो you must complete it now.
मोहन को घर जाना चाहिए तो मोहन मस्ट गो होम। हमें अपने देश की सेवा करनी चाहिए, we must serve our country. ठीक है, बच्चों को पढ़ाना ही चाहिए तो क्या चिल्ड्रन मस्ट रीड। तुम्हें ज़रूर जाना चाहिए था तो you must go to have या you must have to go. इसमें गॉन होगा इसमें, ठीक है, इसमें गॉन होगा, यहाँ पर कर लेना, समझ लेना, ठीक है। अब आ जाओ डेरे, ठीक है। डेरे का मतलब होता है हिम्मत करना या साहस करना। डी डेरे का मॉडल साइक्रि जो साइक्रिया के रूप में विशेष कर उपयोग किया जाता है। यह ऐसी क्रिया है जो मुख्य क्रिया और सहायक क्रिया दोनों के साथ रूप में प्रयोग किया जा सकता है। इसे हम मुख्य क्रिया भी देख सकते हैं, जैसे हिम्मत करना एक जो मेन वर्ब भी है और एक सहायक क्रिया भी है। इसका जो मूल अर्थ है वह है किसी कार्य को चुनौती देना है, जैसे डेरे आमतौर पर नकारात्मक और प्रश्नवाचक वाक्यों में किया जाता है। इसका जैसे सिंपल वाक्य नहीं बनता है, ज़्यादातर नकारात्मक और प्रश्नवाचक बनता है। और जैसे वह तुम्हारे बारे, वह तुम्हारे सामने बोलने की हिम्मत रखता है, तो क्या he dares to talk in front you. वह घर छोड़ने की साहस, वह घर छोड़ने का साहस नहीं करेगा, तो he will not dare to leave the home. मैं आने की हिम्मत करूँगा, यानी मैं आने की हिम्मत करता हूँ, तो आई डेयर टू कम। तुम, तुम्हें मुझसे बात करने की हिम्मत कैसे हुई, या तुमने मुझसे बात करने की हिम्मत कैसे की, तो how dare you talk me, है, या तुम्हें मेरे सामने बैठने की हिम्मत कैसे की, या how dare you sit in front me, यानी मेरे सामने, ठीक है। तो इसी के साथ आज का ये लेक्चर समाप्त हुआ और उम्मीद है कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। आज हमने सारे modal verbs जितने थे उसका प्रयोग करके देखा, और अगर इसमें आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, और हम कमेंट बॉक्स नीचे है उसमें हम देखने के बाद हो सकता है तो जो आपके कमेंट के अनुसार भी हम वीडियो बना सकते हैं। और अगर आपको नहीं समझ में आया तो इस वीडियो को आप बार-बार देखिए, और प्लस कुछ नए टेंस जो मिले आपको किसी दूसरे से लिखवा कर नए टेंस मिले, और नए टेंसों को क्या करिए आप एक कागज़ पर लिखिए, फिर उनको इन नियम के साथ सॉल्व कीजिए, क्योंकि ये भावात्मक नियम है, इनमें कुछ सेम कंडीशन आ जाती हैं, लेकिन कहीं पर किसी का यूज होता है, कहीं पर किसी का, तो ऐसी स्थिति में आप कंफ्यूज हो जाते हैं। तो उस कंफ्यूजन को रोकने के लिए उस भाव को, उस टेंस के भाव को समझने की कोशिश करेंगे। तो इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त है। नमस्कार।